बड़ी ही सफाई से आपके दिमाग में हिंदू राष्ट्र के फायदे ठूस ठूस कर भर दिए जाएंगे और आप हिंदू MUSLIM करके लड़ते रहेंगे, आप उसी का गुणगान करते रह जाएंगे। लेकिन आपकी आने वाली पीढ़ी युगों युगों तक एक बार फिर से गुलाम बन जाएगी। आप अपना इतिहास उठाकर देखो, आपके पूर्वजों ने इनके कथित हिंदू राष्ट्र में किस प्रकार की यातनाएं और गुलामी का सामना किया है। हाँ, अगर आप चाहते हैं कि हमें अपनी आने वाली पीढ़ी से भी वही सब कुछ करवाना है जो हमारे पूर्वजों ने सहा है, तो कोई बात नहीं, जय श्री राम बोलो, सब भला हो जाएगा। सावधान, हिंदू राष्ट्र के संविधान का प्रारूप तैयार। 32 पेज का है हिंदू राष्ट्र का संविधान। अब बहुजनों को फिर करनी होगी गुलामी। केवल विशेष जातियों को ही होगा वोट और शिक्षा का अधिकार। नमस्कार, मैं ब्रजमोहन और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. मुबारक हो, वाराणसी में लगभग 30 कथित संतों और विद्वानों के एक समूह ने हिंदू राष्ट्र के संविधान का मसौदा तैयार कर लिया है। इस संविधान के अनुसार देश में MUSLIM ईसाइयों को वोट करने का अधिकार नहीं होगा। शिक्षा व्यवस्था भी पूरी तरह से पुरानी GURUKUL की तर्ज पर होगी। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं, GURUKUL यानी कि जिसमें जाति विशेष के लोगों को ही इस देश में पढ़ने का अधिकार होगा। इस खबर को हल्के में लेने की भूल या मजाक समझने की गलती मत करना, क्योंकि यह खबर सभी प्रमुख अखबारों सहित दैनिक जागरण अखबार के प्रयागराज संस्करण में भी छपी है, जिसकी कटिंग सोशल मीडिया पर भी वायरल हो रही है। हिंदू राष्ट्र की व्यवस्था कैसी होगी, अब ये जान लेते हैं। संविधान के कवर पेज पर प्रस्तावित अखंड भारत का नक्शा है। हिंदू राष्ट्र का संविधान 750 पृष्ठों का होगा। संविधान में 16 साल की उम्र पूरी करने के बाद वोट देने का अधिकार होगा, जबकि चुनाव लड़ने की उम्र 25 साल तय की गई है। DHARM SANSAD के लिए कुल मिलाकर 543 सदस्य चुने जाएंगे। यह ब्रिटिश काल के नियमों को समाप्त कर देगा और सब कुछ वर्ण व्यवस्था के आधार पर चलाया जाएगा। त्रेता और द्वापर युग के आधार पर दंड और न्याय की प्रणाली को स्थापित किया जाएगा। वहीं GURUKUL प्रणाली के आधार पर शिक्षा प्रदान करने का जिक्र किया गया। तो सुना साथियों आपने, जो दंड की व्यवस्था होगी वो द्वापर और त्रेता युग के आधार पर होगी। द्वापर और त्रेता युग तो बहुत पीछे की बात रही, अभी मनुस्मृति के आधार पर दंड की व्यवस्था क्या थी आप भली भांति जानते हैं। अगर नहीं जानते हैं तो आप मनुस्मृति में पढ़ लीजिए कि ब्राह्मण को एक सजा के लिए क्या दंड था और दलित को क्या दंड था, यानी कि ब्राह्मण को तो चाहे कोई सा भी अपराध कर दे उसको सजा होगी ही नहीं। तो वही काल ये अब धर्म संसद वाले लोग इस देश में लाना चाह रहे हैं। अपने आप को बुद्धिजीवी और कथित संतों द्वारा बना हुआ यह संविधान देश में लागू होता है तो आपको रोजगार, नौकरी और बच्चों की पढ़ाई लिखाई से छुटकारा भी मिल सकता है। जैसा कि आप जानते हैं, आजादी से पहले केवल दो वक्त की रोटी के लिए जमींदारों की जमीन में जैसे बेगारी और मजदूरी करते थे, ठीक उसी प्रकार अब आपका जॉब पक्का होने वाला है। मोदी जी से आप कहते थे ना कि कहाँ है हर वर्ष 2 करोड़ नौकरी, थोड़ा धैर्य रखो, हर वर्ष 2 करोड़ नौकरी तो क्या, हर व्यक्ति को पक्का काम मिलेगा। बस कितना वेतन या दहाड़ी मिलेगी इसकी कोई गारंटी नहीं, लेकिन रोजगार सबको जरूर मिलेगा। वैसे भी इस देश के युवा अब कौन सा तीर मार रहे हैं। हमारे प्रधानमंत्री और केंद्र में बीजेपी सरकार के आशीर्वाद से हम अडानी अंबानी जैसे लोगों के यहाँ MBA, BBA और इंजीनियरिंग की डिग्री करके कम वेतन पर बेगारी ही तो कर रहे हैं। अभी भी वक्त है, मैं इस देश के नौजवानों से कहना चाहता हूं कि जात धर्म के चक्कर में रहोगे तो देश में यही सब देखने को मिलेगा। इस विषय पर मेरी व्यक्तिगत राय यह है कि पिछले कुछ वर्षों से देश में जिस तरह से न्यायपालिका, मीडिया और कानून व्यवस्था के कामकाज पर नजर डालें तो देश में इस तरह का हिंदू राष्ट्र का संविधान लागू होना कोई बड़ी बात नहीं होगी। इसलिए आप सभी से निवेदन है कि समय रहते सभी सतर्क हो जाइए, लोगों को जागरूक कीजिए, नहीं तो बड़ी ही सफाई से आपके दिमाग में हिंदू राष्ट्र के फायदे ठूस ठूस कर भर दिए जाएंगे और आप हिंदू MUSLIM करके लड़ते रहेंगे, आप उसी का गुणगान करते रह जाएंगे, लेकिन आपकी आने वाली पीढ़ी युगों युगों तक एक बार फिर से गुलाम बन जाएगी। आप अपना इतिहास उठाकर देखो, आपके पूर्वजों ने इनके कथित हिंदू राष्ट्र में किस प्रकार की यातनाएं और गुलामी का सामना किया है। हाँ, अगर आप चाहते हैं कि हमें अपनी आने वाली पीढ़ी से भी वही सब कुछ करवाना है जो हमारे पूर्वजों ने सहा है, तो कोई बात नहीं, जय श्री राम बोलो, सब भला हो जाएगा। अगर आपके अंदर थोड़ा सा भी संवेदना है, थोड़ी सी भी इंसानियत है, तो बता दो कि इस देश के बहुजन मूल निवासी युवा जिंदा हैं। इस पूरी खबर पर आप क्या राय रखते हैं, अपना सुझाव कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आप देखते रहिए JANHIT AWAZ. और हाँ, अगर आप स्वाभिमान की जिंदगी जीना चाहते हैं तो इस वीडियो को अपने हर चाहने वाले को जरूर भेजिए। नमस्कार।